Hello friends, welcome on my YouTube channel Hopes and Reality. हम लोग ncert की Science कर रहे थे और हम लोग ने क्लास सिक्स का पार्ट वन किया था। आज हम लोग क्लास सिक्स का पार्ट टू करेंगे और देखेंगे कि इसमें कौन-कौन से चैप्टर हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और चैप्टर नेम देखते हैं। चैप्टर का नाम है तंतु से वस्त्र तक। क्या देखेंगे हम इसमें? सबसे पहले देखेंगे कि प्राकृतिक रेशे क्या होते हैं। प्राकृतिक रेशे ऊन, रेशम, पटसन, रुई। पटसन को जूट भी बोलते हैं। ये सभी प्राकृतिक रेशे हैं, यानी हमें नेचर यानी प्रकृति से प्राप्त होते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं संश्लिष्ट यानी कृत्रिम रेशे। तो नायलॉन, पॉलिस्टर, एक्रिलिक ये संश्लिष्ट रेशे हैं, यानी कि ये मानव द्वारा निर्मित किए गए हैं। नेक्स्ट बात करते हैं कि तंतु, तंतु से मिलकर तागा बनता है। तागा को हम लोग धागा भी बोलते हैं, तो धागा या तागा एक ही बात है। तंतु से मिलकर तागा बनता है, तागे के बाद कपड़े का टुकड़ा बनता है। नेक्स्ट देखते हैं सूती कपड़े के टुकड़े से कोई तागा बाहर निकालकर इसे नाखून से खरोंचने पर तागा पतली पतली लड़ियों में विखंडित हो जाता है, जिसे तंतु कहते हैं। यानी अगर हम सूती कपड़े का कोई भी धागा बाहर निकाल कर देख रहे हैं और उसको नाखून से खरोंच कर देखें तो वो धागा भी छोटी छोटी सी लड़ियों में बाहर निकल आता है, विखंडित हो जाता है, जिसे हम लोग तंतु कहते हैं। यानी सबसे छोटा पार्ट तंतु होता है, तंतु से मिलकर धागा बनता है और धागे से मिलकर कपड़े का टुकड़ा बनता है। नेक्स्ट बात करते हैं वस्त्र तागों से मिलकर बनते हैं तथा तागे भी आगे तंतुओं से मिलकर बनते हैं। यानी वही बात हो गई कि तंतु सबसे छोटा पार्ट है, तंतु से मिलकर तागा बनता है, तागे से फिर वस्त्र बनता है। नेक्स्ट बात करते हैं कुछ पादप ऊतक हैं। पादप ऊतक, पादप तंतु हैं। पादप तंतु वो हैं, ये हमें पौधों से प्राप्त होते हैं तंतु। इसमें सबसे पहले देखते हैं रुई की बात करते हैं। तो रुई की खेती काली मृदा तथा उष्ण जलवा-, जलवायु में की जाती है। रुई की खेती जो है इसके लिए काली मृदा उपयुक्त रहती है। आगे बात करते हैं कि हमें प्राप्त कैसे होती है। तो कपास पादप के फल कपास गोलक लगभग नींबू की माप के होते हैं। पूर्ण परिपक्व होने पर बीज टूटकर खुल जाते हैं तथा कपास तंतुओं से ढके बिनौले, बिनौले इन, बिनौले को हम देख सकते हैं। यानी इन्होंने बताया है कि कपास पौधे जो होते हैं उस पर फल आते हैं, उस फल के अंदर जो है वो कपास रहती है। जब पूर्ण परिपक्व हो जाते हैं तो वो फूल जो हैं वो परिपक्व अवस्था होने पर बीज जो हैं वो टूटकर खुल जाते हैं और हम कपास तंतुओं को देख सकते हैं। इस तरीके से इन कपास बॉलों से कपास को हस्तचयन द्वारा प्राप्त किया जाता है। इसके पश्चात कपास से बीजों को कंकतन द्वारा पृथक किया जाता है। इस प्रक्रिया को हम लोग क्या बोलते हैं, कपास ओटना बोलते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं जूट की। जूट इसी को हम लोग पटसन बोलते हैं। तो पटसन तंतु को पटसन पादप के तने से प्राप्त किया जाता है। भारत में इसकी खेती वर्षा ऋतु में की जाती है और कहाँ की जाती है, पश्चिम बंगाल, बिहार, असम में इसकी खेती की जाती है।
नेक्स्ट देखते हैं कि पटसन रेशे प्राप्त करने के लिए पटसन पादप को पुष्पन अवस्था में काटते हैं। कटाई के पश्चात पादपों के तनों को कुछ दिनों तक जल में डुबोकर रखते हैं, जिससे तने गल जाते हैं और उन्हें पटसन तंतुओं से हाथों द्वारा पृथक कर दिया जाता है। यानी यानी ये इन्होंने बताया है कि पटसन रेशे प्राप्त करने के लिए हम पटसन को जो है वो पुष्पन की अवस्था में काटते हैं, फिर उसके तने जो हैं वो बहुत हार्ड होते हैं तो उसको हम लोग पानी में डुबोकर रखते हैं। पानी में डुबोकर रखते हैं तो तने गल जाते हैं और हम इस तरीके से पटसन के तंतुओं को हाथों से हस्तचयन विधि द्वारा इसको अलग कर लेते हैं। वस्त्र बनाने से पहले इन सभी तंतुओं को धागों में परिवर्तित कर लिया जाता है, यानी ये पटसन के तंतु होते हैं। तंतु तंतु से ही मिलकर धागा बनता है तो पहले धागा बनाते हैं और उसके बाद वस्त्र बनते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं कि सूती तागे की कट, कताई कैसे की जाती है। सूती तागे की कताई देखते हैं। रेशों से तागा बनाने की प्रक्रिया को कताई बोलते हैं। यानी कताई क्या होता है, तो ये रेशे जो होते हैं इनसे हम लोग धागा बनाते हैं, उसी प्रक्रिया को कताई बोलते हैं। कताई कहते किसे हैं, कैसे होती है कताई, तो रुई के एक पुंज से रेशों को खींचकर ऐंठते हैं, जैसे कि हम लोग बाती बनाते हैं दीपक की, तो वही ऐंठते हैं, जिससे रेशे जो हैं वो पास-पास आ जाते हैं और तागा बन जाता है। इस तरीके से बहुत ही पतले पतले धागे बन जाते हैं। फिर देखते हैं कताई के लिए, कताई के लिए सरल युक्ति हस्त तकुआ का उपयोग किया जाता है, जिसे तकली बोलते हैं। यानी कि ये जो हम लोग कताई करते हैं इसके लिए तकली का यूज करते हैं। और एक अन्य और भी है, हाथ से प्रचलित कताई के उपयोग में होने वाली उपयोग होने वाली एक अन्य युक्ति चरखा भी है, जिसे महात्मा गांधी ने लोकप्रियता प्रदान की थी। यानी हम तकली का भी यूज करते हैं और चरखे का भी यूज कर सकते हैं कताई के लिए। नेक्स्ट बात करते हैं कि भारत सरकार ने उन्नीस सौ छप्पन में एक संगठन का निर्माण किया जिसे खादी एवं ग्रामोद्योग आयोग कहते हैं। कब किया गया? 1956 में। इसके बाद है तागे से वस्त्र, यानी वस्त्र कैसे बनता है तागे से। तागे से वस्त्र बनाने की कई विधियां हैं। <clears throat> इनमें से दो प्रमुख विधियां हैं, बुनाई और बंधाई। देखते हैं इसमें क्या है, दो विधियां प्रमुख हैं। सबसे पहले हम लोग देखते हैं बुनाई यानी वीविंग, जिसको बुनना बोलते हैं, वो क्या होती है। वस्त्रों की बुनाई करघों पर की जाती है। करघे जो हैं वो एक उपकरण होंगे। करघे या तो हस्त प्रचालित होते हैं अथवा विद्युत प्रचालित, यानी हाथ से भी चलते हैं और बिजली से भी चलते हैं। नेक्स्ट है नोट में देखते हैं क्या है नोट। फ्लैक्स भी एक पादप है जिससे प्राकृतिक तंतु प्राप्त होता है। फ्लैक्स एक पौधा है, इससे हमें प्राकृतिक तंतु प्राप्त होता है। प्राचीन मिस्र में वस्त्रों को बनाने के लिए रुई तथा फ्लैक्स की कृषि नील नदी के निकटवर्ती क्षेत्रों में की जाती थी। यानी नील नदी के किनारे हम लोग रुई और फ्लैक्स की खेती करते थे वस्त्र बनाने के लिए। इसके बाद देखते हैं हम लोग कि सबसे पहले कपास के गोलक होते हैं, हमने पढ़ा है पीछे भी। कपास गोलक, कपास को ओटते हैं, उसके बाद रेशे बनते हैं, रेशे की कताई की जाती है, तब धागे बनते हैं या तागे बोलते हैं। उसके बाद इसकी दो विधियां हैं, तागे से वस्त्र बनाने की, या तो बुनाई या बधाई। भारत रुई तथा सूती वस्त्रों का प्रमुख उत्पादक रहा है। ये सूफी संत तथा कवि कबीर एक बुनकर थे, यानी कबीरदास की जीवनी हम लोग ने पढ़ी है तो कबीरदास जी एक बुनकर थे। तंतु की पहचान हम लोग देखेंगे कि कोई भी तंतु है उसकी पहचान हम कैसे कर सकते हैं कि तंतु सूती है, रेशमी है, ऊनी है, कैसे पता करेंगे। तो सबसे पहले देखते हैं, हम्म, सबसे पहले देखते हैं हम लोग कि सूती तंतु की पहचान कैसे करेंगे। सूती तंतु, यदि तंतु सूती है तो ये जल जाते हैं परंतु सिकुड़ते अथवा पिघलते नहीं हैं। जलते जंतुओं से कागज़ के जलने जैसी गंध आती है, यानी अगर तंतु सूती का है तो उसको हम जला के देखेंगे तो कागज़ के जलने जैसी गंध आएगी। नेक्स्ट देखते हैं कि रेशमी तंतु को हम लोग कैसे पहचानेंगे। रेशमी तंतु ज्वाला से दूर सिकुड़ता है और जल जाता है परंतु पिघलता नहीं है, इसे जले मांस की जैसी गंध आती है, यानी रेशमी तंतु को हम जलाकर देखेंगे तो जले मांस जैसी गंध आएगी। नेक्स्ट है ऊनी तंतु को हम लोग कैसे पहचानेंगे कि ऊनी तंतु है, तो यूनी, ऊनी तंतु भी सिकुड़ता है और जल जाता है परंतु पिघलता नहीं है, इससे जलते बालों जैसी तीव्र गंध आती है। ऊनी तंतु को हम जलाकर देखेंगे तो बालों जैसी गंध आएगी। नेक्स्ट है संश्लिष्ट तंतु यानी कृत्रिम तंतु, ये सिकुड़ते हैं, जो इंसान ने बनाए हैं वो ही हैं ये, तो ये सिकुड़ते हैं और जल जाते हैं, ये पिघलते हैं तथा जलते प्लास्टिक जैसी गंध देते हैं संश्लिष्ट तंतु। नेक्स्ट है कि भेड़, बकरी, खरगोश, याक, ऊँटों के बालों से ऊन प्राप्त होती है। रेशमी तंतु रेशम कीट कोकून से खींचा जाता है। ये हम लोग का आज पार्ट टू हो गया कंप्लीट क्लास सिक्स का, और आप लोग वीडियो देखते रहिए। मेरी वीडियो अच्छी लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you friends.